बहुत बहुत स्वागत है Techmaster जी के नए वीडियो में चलिए शुरू करते हैं आज की लेटेस Tech News तो Samsung ने अपने नए Unpacked Event का Announcement कर दिया है एक फरवरी को यानि 2023 एक फरवरी को ये Event जो है San Francisco में किया जाएगा और इसमें नए Laptop Series के अलावा जो है कई नए अपडेट भी Announce किये जा सकते हैं अभी हाला कि कुछ भी पक्का नहीं है सिर्फ Official जो है Announcement की Date फाइनल की गई है और COVID के बाद से देखें तो ये पहला Event है जो Samsung कर रहा है लगबग तीन सॉलों तक Samsung ने कोई भी Event जो है उपनली ऐसे नहीं किया था इसके अलावा इसमें नए flagship smartphone भी जो है इस Event में लाँच किये जाएंगे इसके अलावा इससे जोड़ी कोई और जानकरी आप चाहते हैं तो डिस्किप्शन में Samsung के Official Block का लिंक है वहाँ पे जाके ये announcement की सारी detail आप बढ़ सकते हैं बढ़ते हैं अगली खबर की और जो है IQ 11 की IQ 11 फाइनली भारत में launch कर दिया गया है और इसके दो variant अबलेबल हैं एक 8GB RAM का variant एक 16GB RAM का variant इसकी सबसे कास बात है इसका प्रोसेसर इसमें Snapdragon 8 Gen 2 दिया गया है जो इंडिया में पहला flagship स्मार्टफोन एस प्रोसेसर के साथ इसके दोनों variant आप online ले सकते हैं IQ की साइट से ले सकते हैं तो कीमत इसकी मैं बता देता हूँ IQ 11 का जो 8GB RAM variant है ये आपको 59,000999 रुपीज में मिलेगा और वहीं इसका जो 16GB RAM का variant है उसे अब 64,9964,000999 में खरीज सकते हैं बाकी डीटेल इसकी features वगरा अगर जानना चाहते हैं तो description में site का link दिया गया है आप वहाँ से description वगरा भी पढ़ सकते हैं feature जान सकते हैं साथ ही direct purchase भी कर सकते हैं अगली ख़बार है Redmi Note 12 5G के बारे में इसकी sale जो है आज से शुरू होने वाली है आप MI की site से इसको purchase कर सकते हैं ठीक 12 बजे इसकी sale शुरू हो जाएगी और इसके 2 RAM के variant वहाँ पे मिलेंगे एक 4GB RAM variant एक 6GB RAM variant तो इसका 4GB RAM का जो variant है इसे आप 17,999 रुपे में ले सकते हैं और वहीं इसका 6GB RAM का जो variant है उसे 19,999 रुपे में खरीच सकते हैं बागी इसके features वगएर अगर आप देखना चाहते हैं तो description box में दिये गए MI के link से जाके सारे features देख सकते हैं अगली एक हमारे Instagram से जुरू Instagram ने एक नया update अनौन्स किया है जो फरवरी में दे दिया जाएगा अब इस update के बाद आपका जो shopping का tab है वो नीचे की और नहीं दिखाई पड़ेगा इसकी जगे सिर्फ content create करने का shortcut button आएगा और साथ में reels का button आएगा shopping का tab आपको feed, reels और साथ में add जहां पे होते हैं वहाँ पे मिलेगा, वहाँ से direct आप shopping कर पाएंगे OnePlus 7 जो यूज़ कर रहे हैं उनके लिए एक थोड़ी निराश कर देने वाली ख़बर है OnePlus ने announce कर दिया है अपनी community में साथ साथ ने बता दिया है कि अब जो update आपको दिया जा रहा है ये last update है इसके बाद से ये क्योंकि आगे जब update बंद हो जाएंगे तो हो सकता है आपको कई दिक्कतें आनी शुरू हो जाएं तो भाई ये साल gamers के लिए बहुत अच्छा होने वाला है globally इस साल करीब 33 नए गेम लाँच होने वाले हैं आप PS5, PS4 के लिएवा कई दूसरे platform पे खेल पाएंगे नीचे दिये का description पे सारे games की launch date दी गई है आप वहाँ पे जाके जान सकते हैं कौन सा game किस दिन launch होगा इन सारे games की जो date है वो officially बदा दी गई है अभी तक कोई भी इसमें से game नहीं हो सकता है आगयाने वाले समय में जो है कुछ नए game हो रहा है लेकिन फिलाल जो है ये 33 गेम है जो launch होने वाले है तो आज की tech news में इतना ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो tech master जो subscribe करना मत भूलिए और साथ ही इससे जोड़ा कोई comment है तो आप नीचे लिख सकते हैं उसका जवाब जल देने की कोशिश करूँगा जल मिलते हैं अगले वीडियो में